हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे and very good morning to everyone. और आज जो है कह सकते हैं कि ज़बरदस्त चीज़ें चल रही हैं मार्केट के अंदर। ओके, आधी रात को एक ट्वीट आता है फ्रॉम एसईसी गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है, ओके, यहाँ से आता है कि today the SEC grants approval for bitcoin ETFs for listing on all registered national securities exchange. The approved Bitcoin ETFs will be subject to ongoing surveillance and compliance measures to ensure continued investor protection. यानी कि ये एक ट्वीट आया है, ओके, और ये आया है लगभग कह सकते हैं कि आधी रात को ढाई बजे के आसपास, जब आप और हम जो है गहरी नींद में सोए हुए थे, ठीक है, और सपनों के सौदागर बने हुए थे हम लोग हमेशा की तरह। <laughs> तो ये आई न्यूज़, ओके, और जैसे ये न्यूज़ आई, bitcoin की प्राइस ने कह सकते हैं कि 48,000 के आसपास जंप मार दिया। अब जैसे ये ट्वीट आई, ठीक है, और जो लोग जगह थे उनमें तो ज़बरदस्त उत्साह मचा, सबने बाई किया, प्राइस ऊपर किया, लेकिन उसके तुरंत बाद एक और ट्वीट आया यहाँ पे, ठीक है, इसको आप देखिए, ये आया GARY GENSLER की तरफ से। ये कहते हैं कि भाई जो एसईसी गवर्नमेंट की जो एक ट्विटर हैंडल पे जो था उसको कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया गया है, जहाँ पे अनऑथराइज ट्वीट डाला गया है, और अभी तक के लिए यही चीज़ है कि the SEC has not approved the listing and trading of spot bitcoin exchange traded products, ठीक है, ये उन्होंने यहाँ पे छाप दिया, ओके। और उसके बाद से मार्केट धड़ाम से वापस से नीचे गिरा, मेरे ख्याल से पैंतालीस हज़ार आठ सौ समथिंग के आसपास या उसके आसपास गया था, ओके। तो ये चीज़ हुई और राइट now वापस से btc अपनी जगह पे आ, खड़ा है, ओके। अब यहाँ पे एग्जैक्टली क्या हो रहा है, देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं, पॉजिटिव तरीके से भी देखा जाए और कुछ नेगेटिव चीज़ों की तरफ से भी देखा जाए तो आ रही है। अब पॉजिटिव तरीके से पहले यहाँ पे देखते हैं क्या हुआ। अब ये जो ट्वीट है, ठीक है, ये कह रहे हैं कि भैया हैक हुआ है, बट अभी जहाँ से जो सोर्सेज से न्यूज़ वगैरह मिल के आ रही है यही है कि भाई ये जो ट्वीट है ये हैक किया हुआ नहीं है, ठीक है, क्योंकि बहुत ऑफिशियल तरीके से लिखा गया है और एक्स डॉट कॉम जो है, ठीक है, उनको मालूम होगा, ठीक है, इलॉन मस्क की जो कंपनी है, they know कि इसको हैक किया है कि नहीं किया, उनके पास रिकॉर्ड होगा पूरा, ओके। तो पहली चीज़ ये कि इसको हैक नहीं किया गया था, क्योंकि अगर हैक किया होता तो हैक होने के बाद एक टाइम लगता है कि उसको वापस से ट्विटर हैंडल को अपने पास लेने के लिए, फिर उसमें से चीज़ों को डिलीट करने के लिए इन्होंने डाला, उसके तुरंत बाद इसको डिलीट किया, that means कि वहाँ पे हैक नहीं हुआ था, ठीक है। अब ये डाला क्यों, क्या ये मिस्टेक हुई है, ये हुई है, तो हो सकता है कि कुछ मिस्टेक हुई हो। हो सकता है कि ये ट्वीट जो हो वो सही ट्वीट है, लेकिन इसकी टाइमिंग सही नहीं है। मतलब कि bitcoin अप्रूवल वगैरह हो जाएगा ईटीएफ का, लेकिन ये जो पोस्ट था इसको शेड्यूल करना था एक सही टाइम के लिए, बट इसको गलती से बहुत जल्दी ही इसको डाल दिया, पोस्ट कर दिया गया। ये हो सकता है गलती होगी, ओके। तो और हो सकता है हमें आने वाले दिन के अंदर वापस से कुछ ऐसी न्यूज़ देखने को मिले। तो पहली चीज़ तो ये है जो पॉजिटिव तरीके से एक देखा जा सकता है कि ऐसा कुछ हो सकता है। और अगर ऐसा नहीं होता है, ओके, तब तो कह सकते हैं कि भाई ये बहुत बड़ी एक गड़बड़ है, ठीक है। ऐसी गवर्नमेंट की तरफ से इतनी बड़ी चूक होना, ठीक है, इतना बड़ा मैनिपुलेशन करना मार्केट में कि मार्केट में आ, प्राइस आता है उससे एक दिन पहले इनका ट्वीट आता है, GARY GENSLER का ट्वीट आता है कि भाई हम आ, ये सारी जो है प्रिकॉशन प्रिकॉशंस लेना चाहिए अगर आप BITCOIN ईटीएफ ये सब के अंदर ट्रेड करते हैं तो रिस्क फैक्टर सारी चीज़ें बताई, तो लोगों को लगा भाई लिस्टिंग करने से पहले ये सारी चीज़ें लोगों को समझा रहे हैं कि इसमें रिस्क फैक्टर क्या है वो है, ठीक है। तो ये अलग अलग चीज़ें आ रही हैं, ठीक है। तो कह सकते हैं मार्केट को बहुत ज़बरदस्त मैनिपुलेट किया जा रहा है, प्राइस ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें हो रही है, ओके। तो let's see अब आज के दिन क्या हो सकता है, क्योंकि आज के दिन ये सारे जो कांड हुए हैं उसके बाद से ऐसा लगता नहीं कि आज के दिन कुछ अप्रूवल की न्यूज़ आए, ठीक है। अब you have to wait for one और टू डेज़। तो अब ये जो चीज़ है इसके ऊपर जब तक ट्विटर यानी एक्स डॉट कॉम जो है अपना, ओके, उनकी तरफ से क्या बयान आता है उस पर निर्भर करता है। तो आज के दिन ये जो है बहुत बड़ा मार्केट के अंदर धमा चौकड़ी होने वाली है, ठीक है। और चारों तरफ से सब बयान आने वाले हैं, सी एन बी सी के ऊपर कवर अप किया गया है, सारी चीज़ें कवर अप की गई हैं। और इन्होंने ही एस ई सी ने इलॉन मस्क के ऊपर बहुत पहले 2018 में शायद आ, कुछ फ्रॉड का लगाया था कि भाई ट्विटर पे आके ऐसे ऐसे बयान दे देते हैं, वो दे देते हैं, बट अब इनकी बारी कि इन्होंने जो किया उसमें एग्जैक्टली क्या होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चल रही तो वी हैव टू सी कि अब मार्केट किस हिसाब से रिएक्ट करता है, जो जो लोग सो सो के उठ रहे हैं वो देख रहे हैं सारी चीज़ों को, ठीक है। तो अगेन मैं ये कहूँगा कि ये मार्केट में थोड़ा सा आप लोग केयरफुल रहना। और अभी अगर हम मार्केट की बात भी करते हैं तो btc की जो प्राइस है ये ठीक ठाक चल रही है, कुछ ज़्यादा गिरी नहीं है, but still everyone is waiting for the news, positive news कि अगर ये न्यूज़ आती है तो अच्छी बात है, प्राइस ऑफकोर्स पंप देखने को मिलेगा, अगर नहीं आता है तो ऑफकोर्स आपको प्राइस में डंप देखने को मिलेगा। This is a very simple thing. और इसी के ऊपर जो है ऑल्ट कॉइन्स भी प्लस माइनस में सारी चीज़ें चल रही हैं। सो, मैं अभी आपको सिंपली यही कहूँगा कि भाई just wait for the perfect news, ठीक है। हो जाने दो, सेटल होने दो, हो, हो जाने दो। ऑफिशियली जब तक न्यूज़ नहीं आती है तब तक कुछ मत करो। एक बार न्यूज़ कंफर्म होती है ठीक है, एक दो हज़ार महंगा में खरीदेंगे, क्या जाता है, ओके। तो but wait for the confirmation, otherwise बहुत सारे यहाँ पे लिक्विडेशन हो रही है। कल भी मार्केट में बहुत ज़्यादा एक प्राइस ऊपर गया फिर नीचे गया, लिक्विडेशन हुआ है, ठीक है, हज़ार हज़ार दो दो हज़ार पॉइंट का ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। तो बी केयरफुल। और अब पूरा दिन हमें थोड़ा सा एक देखना है कि मार्केट में एग्जैक्ट क्या हो रहा है। बट आप लोग को क्या लगता है कि ये जो ट्वीट है एस सी गवर्नमेंट की जो वेबसाइट है, सॉरी ट्विटर हैंडल है, इस पर जो डाला गया है ये क्या हैक किया हुआ है या गलती से जल्दी डाल दिया गया है या क्या है, या कुछ GARY GENSLER ने ये बोला होगा साला हमने तो हमारी पोजीशन ओपन नहीं की, तुमने ट्वीट पहले कैसे डाल दिया, ठीक है, हमारी पोजीशन पहले ओपन होने दो, रिश्तेदारों की पोजीशन पहले ओपन होने दो, उसके बाद से ट्वीट डालो ना। तो ये सारी बहुत सारी अंदर के अंदर चीज़ें चलती हैं, ठीक है, और अंदर ही अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स भी बहुत होते हैं सबके अंदर। तो let's see क्या निकल के आता है। और आज पूरे दिन में ये सारी चीज़ें कवर अप होने वाली हैं, अलग-अलग मीडिया साइट से सारी न्यूज़ आने वाली हैं कि क्या रियल था क्या नहीं था, तो उस पर थोड़ा सा वॉच आउट करना पड़ेगा और उसके ऊपर ही मार्केट में फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सो अभी तक के लिए बस यही एक अपडेट थी। सुबह सुबह मैं भी उठा तो ये सारी चीज़ें देख के मैं भी हैरान हो गया, ठीक है, क्योंकि सुबह उठता है तो सबसे पहले आदमी धीरे धीरे स्क्रीन को ऐसे घुमाता है कि bitcoin का प्राइस कितना है, यहाँ तक है यहाँ तक है, ठीक है। कल तो खतरनाक सपना देखा था साला, 1,21,000 के आसपास bitcoin पहुँच गया और बहुत खतरनाक सपना था, ठीक है। तो पोजीशन वगैरह की पूरी हिल गई थी, ठीक है, जो शॉर्ट किए हुए थे। तो let's see आगे क्या होता है। Okay, till then take care and have a great day.